हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का Basic Siksha के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर, और मैं मनीष यादव आपका मैथ का मेंटर, आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी का मेंटर। तो बच्चों, काफ़ी बच्चे बार-बार पूछ रहे थे कि सर एक बार ये बता दीजिए कि इन आखिरी के 7 से 8 दिनों में न्यूमेरिकल एबिलिटी के अंदर ऐसे कौन से चैप्टर पढ़ लें जिससे हमारा सिलेक्शन हो जाए BHU में, या फिर आपकी जो भी आपकी ड्रीम यूनिवर्सिटी है वहाँ पर जहाँ पर जनरल टेस्ट मांगा जा रहा है। तो चलिए आज हम उसी के रिगार्डिंग वीडियो लेकर के आए हैं आपके सामने। हम आपको बताएंगे कि प्रीवियस ईयर को देखते हुए हमारा 2022 में जो एग्जाम हुआ था उसको देखते हुए किन चैप्टर्स का बोलबाला रहा था, उन्हीं चैप्टर को हम आपको बताएंगे कि ये चैप्टर तो कभी भूल कर भी नहीं छोड़ने हैं। तो चलिए हम आपके सामने एक साथ एक स्क्रीन पर पूरा का पूरा सिलेबस लेकर के आए हैं। ये आपके सारे टॉपिक हैं, मेजर टॉपिक हैं जो हमें न्यूमेरिकल एबिलिटी में पढ़ने होते हैं। हमने पूरा विस्तार से लिखा है एक एक टॉपिक। देखिए जैसे हम बात करें नंबर सिस्टम की, एलसीएम एचसीएफ की, फ्रैक्शन की और सर्ड्स एंड इंडिसेस की, ये आपके जो 3-4 चैप्टर हैं ये, ये आपके ओवरऑल कहीं ना कहीं नंबर सिस्टम से ही रिलेटेड है सारे के सारे। तो अगर आपका कमांड है नंबर सिस्टम पे तो इसको मजबूत कर लीजिए, क्योंकि यहां से आपको कम से कम नहीं तो 4 से लेकर के 5 क्वेश्चन एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे। इसमें ही आपका छुपा हुआ है सिंप्लीफिकेशन भी, क्योंकि सिंप्लीफिकेशन कहीं अलग से नहीं आता है, वो इन्हीं सब का मिक्सचर होता है। सर्ड्स एंड इंडिसेस हुआ कि आप घात और करणी को कैसे सॉल्व करते हैं, यही सब तो है सिंप्लीफिकेशन। जोड़ना घटाना, बोर्ड मास, फ्रैक्शन, ये सारी चीजें आपकी सिंप्लीफिकेशन हो जाती हैं। तो मैं कहूंगा कि इस यूनिट को आप तैयार कर लीजिए, ठीक है ना, एक यूनिट को। फिर मैं दूसरी बात करूंगा, दूसरी बात आपकी होती है परसेंटेज प्रॉफिट लॉस सीआई और डीआई, सॉरी सीआई और एसआई, और इसी में आप मर्ज कर लीजिए डिस्काउंट को भी, किसको, डिस्काउंट को भी। ये सब लगभग एक जैसे होते हैं, एक ही चीज पर चलते हैं, एक ही परिभाषा है इनकी, एक ही तरीका है करने का, सब परसेंटेज की हेल्प से होते हैं। तो आपको करना क्या है, इस दूसरे इस टॉपिक को नहीं छोड़ना है, क्योंकि अगर हम इन 3-4 टॉपिक को मिला लें तो इससे भी आपको ठीक ठाक मात्रा में क्वेश्चन देखने को एग्जाम के अंदर मिलेंगे। और फिर अगर मैं तीसरी बात करूं तो आपका आता है एवरेज, अकेले चैप्टर इंपोर्टेंट चैप्टर है, ठीक है ना। एवरेज जो है ये क्या है, ये कुछ चैप्टर चैप्टर नहीं है, मैं हमेशा से बोलता हूं ये टूल्स हैं, ये हर एक चैप्टर के अंदर आ जाएंगे, वो किसी भी चैप्टर के अंदर एवरेज लगा देगा। वैसे ही आपका रेशियो एंड प्रोपोर्शन होता है, रेशियो प्रोपोर्शन में खास तौर से जो रेशियो है, रेशियो ये आपका हर टॉपिक के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। हम आपको डिस्काउंट पढ़ाएं वहां भी रेशियो मेथड लगता है, आपको प्रॉफिट लॉस पढ़ाएं वहां पे भी रेशियो मेथड लगता है। यानी कि ये टॉपिक केवल अपने तक सीमित नहीं है, ये दूसरे टॉपिकों को भी अफेक्ट करते हैं। तो आपका क्या क्या करना, ये दूसरा नंबर और ये हमारा हो गया तीसरा नंबर जो हमें करके जाना है एग्जाम के अंदर, कुछ भी हो जाए, ठीक है ना। फिर उसके बाद मैं आपसे कहूंगा कि आप time distance and boat and stream और प्लस ट्रेन, प्लस ट्रेन रिलेटेड प्रॉब्लम को पढ़ लें, क्योंकि पिछली बार ट्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम मिला लूं अगर मैं टाइम एंड डिस्टेंस के साथ तो ठीक ठाक मात्रा में आई थी। तो आप चौथा टॉपिक इसको कवर कर लीजिए, ठीक है ना। चौथा टॉपिक आपको ये कवर करना है अगर आपको एग्जाम में अच्छा स्कोर करना है, आपको सिक्योर करना है अपना पोजीशन अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी के अंदर, तो ठीक है ना। फिर उसके बाद आप जानते हैं कि टाइम एंड वर्क और पाइप एंड सिस्टर्न, यहां से भी क्वेश्चन आते हैं और बिल्कुल एज it is similar दोनों हैं, दोनों एक ही थ्योरी पे वर्क करते, कुछ कुछ नया नहीं पढ़ के जाना है, एक ही थ्योरी पे वर्क करेंगे तो दोनों को में से एक भी पढ़ लो दूसरा ऑटोमेटिक हो जाता है, ठीक है। फिर आपका मैं बात करूंगा किसका, आपका होता है अगला चैप्टर ज्योमेट्री और अगला चैप्टर होता है मेंसुरेशन। ये मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक्स है, क्या है मोस्ट इंपोर्टेंट, इसको नहीं छोड़ना है मेरे भाई। और बहुत आसान है, बहुत आसान है। आपकी अगली यूनिट छठी यूनिट ये मान के चलो कि आपको इसको नहीं छोड़ना है, आपको ज्योमेट्री और मेंसुरेशन, ज्यामिति और आपको क्षेत्रमिति, इन दोनों टॉपिक को इतने अच्छे से कवर करना है कि यहां से क्वेश्चन छूटने ना पाए। पूरा का पूरा जो इसका खेल है वो फॉर्मूले पे चलता है, सब कुछ फार्मूला बेस्ड है, सब कुछ फार्मूला बेस्ड है। अगर अभी भी आपने याद नहीं किए तो अभी भी आप इतने समय में कहीं लिख लीजिएगा और उनको बार बार पढ़ते रहिए, सारे फार्मूले याद हो जाएंगे। तो ये तो बात होगी आपकी छह उन टॉपिक की जो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, क्योंकि मैं बताऊंगा कि आपको इन छह टॉपिक से कितना क्वेश्चन आया था, ठीक है ना। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो डाली हुई है जहां पे हम लोगों ने वेटेज बताया था हर चैप्टर का, तो आप वहां से भी जाके देख सकते हैं कि ये छह चैप्टर अपने आप में बोलबाला रखते हैं, ठीक है ना। अब आप और ज्यादा पढ़ना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि सर कोई और भी टॉपिक जो इसमें हम पढ़ लें जो आसान है और हमें पढ़ लेना चाहिए, तो आपको क्या पढ़ के जाना है। एक आप जानते हैं ट्रिग्नोमेट्री और हाइट एंड डिस्टेंस, सात नंबर हम इसको रखेंगे कि आपको ट्रिग्नोमेट्री और हाइट एंड डिस्टेंस को पढ़ के जाना है। मतलब मतलब आपको ये हुआ कि ट्रिग्नोमेट्री और हाइट एंड डिस्टेंस से एक से लेकर दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा और बहुत आसान क्वेश्चन होता है। अगर किसी बच्चे ने टेंथ स्टैंडर्ड तक मैथ रखा है तो उसके लिए इस चैप्टर बहुत आसान हो जाते हैं, तो उनको तो पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है ना। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं, अगर उसके बाद मैं बात करूं तो अगला होता है आपका प्रॉब्लम ऑन एजिस, मतलब एज के ऊपर, क्योंकि एज का जो प्रॉब्लम होता है वो दो तरीके का होता है, एक तो आपका लीनियर इक्वेशन से बनता है और एक आपका बनता है रेशियो से। आपका दो चीजों का ये मिक्सचर है। कौन? एज। एज में कभी कभी आपको इक्वेशन बनाना होगा, कभी कभी आपको रेशियो दिया होगा तो रेशियो की हेल्प से हमें करना होता है। तो आप अगला टॉपिक इसको तैयार कर सकते हैं, अगर और ज्यादा कर सकते हैं करने को तो आप पूरा सिलेबस तैयार कर सकते हैं। मैंने आपको प्रायोरिटीज बताई है कि पहले पर क्या तैयार करना है, दूसरे पर क्या तैयार करना है, किन चैप्टर्स को कभी नहीं भूल के छोड़ना है, तो वो मैंने आपको यहां पे बताया है। उम्मीद करते हैं कि आपके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगी। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, अगर आपकी तैयारी अभी तक उतनी अच्छी नहीं हुई है जितनी आप चाहते हैं, तो हम लोग चला रहे हैं पीपीएल सीरीज। क्या चला रहे हैं? PPL series. इसमें हम लोग most expected most expected MCQ कराते हैं, ठीक है ना। आप काफी बच्चे कर भी रहे हैं हमारे साथ जुड़े हुए, जो बच्चे अभी तक नहीं इससे जुड़े हैं तो वो जुड़ जाएंगे, क्योंकि हम वहां पर एक दिन में सारे टॉपिक को छूते हुए एक दो क्वेश्चन लेकर के आते हैं। वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहने वाला है, क्योंकि आखिरी समय में कॉन्सेप्ट पढ़ना, कॉन्सेप्ट समझना उतना हेल्पफुल नहीं हो पाता, क्योंकि कंफ्यूजन हो जाएंगी। तो आप कोशिश करिए कि प्रॉब्लम करिए, क्या आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करिए, क्योंकि क्वेश्चन से ही कॉन्सेप्ट सीखने को मिल जाता है, ठीक है। और दूसरी आपको जरूरी चीज क्या है, दूसरी आपकी जरूरी चीज ये है कि अगर आपको कॉन्सेप्ट सीखना है, कॉन्सेप्ट सीखना है तो अभी भी आप, अभी भी आप चाहें तो, चाहें तो क्रैश, क्रैश कोर्स परचेज कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? क्रैश कोर्स परचेज कर सकते हैं, जहां पर आपको सारी वीडियो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में पूरा विस्तार से मिल जाएगा। अगर आपको लगता है कि हमारे पास इतना समय है, हम कॉन्सेप्ट पढ़ के समझेंगे, तो आप क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। नहीं तो मैं कहूंगा कि केवल पीपीएल सीरीज में जो हम मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यू करा रहे हैं उनको ज्वाइन कर लीजिए। और देखिए, अगर आप तैयारी को और बेहतर करना चाहते हैं तो आप एनटीए बेस्ड हमने टेस्ट सीरीज बनाई हुई है, जिसमें आपको दो टेस्ट सीरीज डेमो में मिलेंगी, फ्री मिलेंगी। उसके बाद आपको 199 में आपको परचेज करने होंगे बाकी के 10 टेस्ट सीरीज को, मतलब 8 टेस्ट, 2 फ्री हैं और 8 आपके पेड हैं, ठीक है ना। आप जो भी बच्चे जनरल टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं तो अपना वो स्टैटिक जीके जीएस का रिवीजन चाहते हैं, क्विक रिवीजन चाहते हैं, तो वो 49 की हमारी इस बुकलेट को, ई बुक को परचेज कर सकते हैं, ठीक है ना। उसी प्रकार से आपका ई बुक हर एक सब्जेक्ट का अपना अपना चैप्टर वाइज थ्योरी के साथ भी है, जो डोमेन के सब्जेक्ट हैं, तो वो आप 249 में परचेज कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि प्रैक्टिस सेट मिले आपको, प्रैक्टिस सेट मिले हर एक सब्जेक्ट का, तो आप उसको 99 में परचेज कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगी और आप अपनी पढ़ाई में अग्रसर रहेंगे, क्योंकि आखिरी समय में जो डिगता नहीं है वही आगे निकलता है, जो टिका रहता है वही आगे निकलता है, जो यहां पर अपनी, अपना कॉन्फिडेंस लूज कर देता है, अपनी होप को लूज कर देता है, वो आगे नहीं बढ़ पाता है। तो आपको होपफुली रहना है, मतलब आपको उम्मीद रखनी है, ठीक है, उम्मीद कभी नहीं टूटने देना है। आपने अगर 5-6 महीने से पढ़ाई करी है, पीछे के महीने आपने इतना लगाया है, तो आपको उसका आउटपुट जरूर एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो हम इतना ही बताने के लिए आए थे। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ जिसमें हम और इंफॉर्मेशन लेके आएंगे आपके लिए जो जरूरी हो। तब तक के लिए बच्चों जय हिंद।